Hello friends, welcome our YouTube channel Khan sister seven eight six. आज हम आपके लिए लाए हैं bichu bel, जिसे कि आप portulaca के नाम से भी जानते हो। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी bichu bel में अच्छी तरह से फूल नहीं आ रहे हैं, कलियां छोटी छोटी मुरझा रही है, टूट रही है, फूल भी अच्छी तरह से नहीं आ रहे हैं, बहुत कम मात्रा में फूल खिल रहे हैं या फिर खिल ही नहीं रहे हैं, तो आज हम आपको इस वीडियो के ज़रिए बताएंगे कि portulaca के पौधे में आप किस चीज़ का यूज़ करें जिससे आपके portulaca के पौधे में अच्छे फ्लावरिंग हो। आज हम आपको जिस चीज़ के बारे में बताएंगे वो आपको घर में आसानी से मिल जाएगी बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के। उसका इस्तेमाल करके ही आप portulaca के पौधों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, मैं आपको सिर्फ एक ही कहना एक बात कहना चाहूँगी कि अगर आपने हमारी वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस हमारी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ गाइस इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में। portulaca का पौधा आप हैंगिंग की तरह भी लगा सकते हो। तो देखिए वीडियो हमारी, ये हमारा portulaca का प्लांट है, ये हमारे गार्डन का प्लांट है। देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, रोज़ नई नई कलियाँ आती है और रोज़ ही नए नए फूल इसमें खिलते हैं। मैं हर रोज़ मैंने एक ही पॉट में अलग अलग तरह की कटिंग लगा रखी है, जिसकी वजह से हर एक पॉट में तीन तीन चार चार तरह के फ्लावरिंग होती है, तीन तीन चार चार कलर की। तो हम बताएंगे आपको कि आपका किस चीज़ का यूज़ करोगे जिससे आपकी ये फ्लावरिंग हो ज़्यादा। तो वीडियो में बने रहिए। देखिए इसके लिए आपको चाहिए राख। राख आपको आपके आसपास या आप घर में चूल्हा जलाते हो, भट्टी जलाते हो तो आपको राख इजीली वहाँ से अवेलेबल मिल मतलब हो जाएगी। और अगर ना हो तो आप थोड़ी सी लकड़ी जलाकर भी राख बना सकते हो। इसके लिए हमें एक चम्मच राख चाहिए और राख के अंदर आप पानी डाल लिए और इस पानी को अच्छी तरह चम्मच की मदद से मिला लीजिए इस तरह से। और मिलाने के बाद इस राख को आपको अपने portulaca के पौधे में अप्लाई करना है, मतलब डालना है।
ये आपको सिर्फ महीने में एक बार ही करना है। इससे आपके portulaca के पौधे में रोज़ नए नए फूल खिलेंगे, कलियां भी ख़राब नहीं होएगी। कलियां अगर बनी है तो उसमें आपको फ्लावर ज़रूर आए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे इसे लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें। और चुप चुप के मोबाइल में हमारी वीडियो ना देखें, सब्सक्राइब करे बिना ना देखें, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। दुआओं में हमें याद रखें, हम भी आपको दुआओं में याद रखते हैं। और हमारी बहुत सारी वीडियो है जो इस चैनल पे डली हुई है, उसे भी आप ज़रूर देखें, उसे भी अपना प्यार ज़रूर दें।